आज हम कख्सा 5 निसेई परियावरण चेप्टर नंबर 7 आई लव गुजरत इसके बारों में चर्चा करेंगे तो आज हम इस चेप्टर में हम गुजरत में कौन-कौन सी विशिष्टा है यानि गुजरत राज्य में कौन-कौन सी विशिष्टा है उसमें कौन-कौन से पसू यानि के प्रानी पक्सी यहाँ पे आते हैं उस सब के बारे में यहाँ पे कौन-कौन सी परवत माला है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं तो चलिए शरुवात करते हैं चेप्टर नंबर 7 की आई लव गुजरात यहाँ सुर्खाब प्रती वर्ष गुजरात आता है सुर्खाब गुजरात का राज्य पक्सी है सुर्खाब विदेश से आने वाले पक्सी है सुर्खाब के साथ अन्य पक्सी भी आते हैं विदेश से आने वाले पक्सीों को प्रवासी पक्सी कहा जाता है यह पहले पेरेग्राफ में दो तीन चीज़ आई है वो ध्यान लग लेना पहला है कि हमारे यानि कि गुजरात राज्य के राज्य पक्सी के तोर पे किसको पहचाना जाता है तो वह है सुर्खाब यानि कि गुजरात का राज्य पक्सी कौन सा है तो कि सुर्खाब और दुसरा कि सुर्खाब हमारे गुजरात में रहता नहीं है लेकिन वो प्रतिव थंडी की मासा में यहां विदेशे आने वाले पक्सिओं, प्रवासी पक्सि कहा जाता है, यानि सुर्खाब है क्या, प्रवासी पक्सि, आजल के हैं, अरे गुजरात आ गया है, तो इस साल समफोना गुजरात देखना है, सुर्खाब इस साल जब गुजरात में आया तब वहां दूर से देखर लगता है कि गुजरात आ गया है अब मुझे इस साल तो पूरा गुजरात घुम के ही जाना चिंकारा आईए सुर्खाब भाई गुजरात में आपका स्वागत है मैं आपको कच का रेगिस्थान दिखाँ यह जो बाजु वाले चित्र में जो यह हिरन जैसा दिख रहा है वो चिंका रहा है जो रेगिस्थान में रहता है इसलिए वहां कहता है कि सुर्खाप को क्या यह मैं आपको रेगिस्थान दिखाता हूँ यह कच का रेगिस्थान सुर्खाब यहां नमक अधिक उत्पादित होता है ना सुर्खाब कहता है कि यहां पर देश का जितना भी नमक पकता है उसका सबसे ज़्यादा नमक का उत्पादन हमारे कच्छ में ही होता है हां हमारे देश की नमक के कुल उत्पादन का आधिस अधिक नमक का उत्पादन कच्छ के छोटे रेगिस्तान में होता है इसके अतिरिक्त कच्छ की खाड़ी में सित कंडला बंदर्गाह देश का दूसरे क्रम का सबसे बड़ा बंदर्गाह है यहां देश से यहां से डेश्व विदेश का व्यपर होता है हम देखते कि हमारा जोभी व्यपर होता है यानि वह तीन तरीके से चलता है तो तिन तरोगे से से यानि कि पहला होता है कि मार्ण परिवाण से दूसरा होता है कि रेलवे मार्ण की से समूद्रव में में जो बॉटे जाती है उसमें छोबी मार्ण सामन है वह एक से दुसरे देश तक या दूसरे जगह तक पहुंचाने का जो होता है उसे जल्वtt избयादार केता है यानि जल से लेखों होता है हमारे देश के साथ इस तरह से तो हमारे कर्णकिया दो चीजे जानी जाती है एक है कि देश का सबसे ज्यादा नवपत्पादि करता रहा है और दुसरा कि कच में आया हुआ कंडला बंदरगा हमारे देश का दूसरी क्रम्ठा सबसे बड़ा बंदरगा है जहां से देश वेदेश का वेपर होते हैं यानि कि माल का परिवान होता है सुर्खव बहुत अच्छा आपने मुझे आज कच्च का परीची करा है मुझे पूरा गुजरा देखना है तो मैं जाता हूँ आईए गायम गयन है ऐसा बोलके सुर्खव चला गया और आई हिए अर चीज की कच्च के बनी शेत्र में होता है और वह पूरे इस्या कौन-कौन से पक्सी आते हैं हमारे गाउं या हमारे सहर में भी बहार से आने वाले पक्सी होते हैं आपने ध्यान नहीं दिया होगा लेकिन कुछ पक्सी ऐसे होते हैं जो यहां के होते हैं और कुछ पक्सी बहार से आते हैं जो ठंडी की मौसम में हमें आते हुए दिखाई द है जब ठंडी की मौसम होता है जब रुतुप परिवर्तन होता है यानि कि ठंडी की मौसम में अम्दाबाद के पास जो हमारा सबसे बड़ा अम्दाबत के पास आया जो नल्सरोवर है वहाँ पे ठंडी की मौसम में यानि कि दिवाली के आसपास वहाँ पे विदेश से यानि कि विदेशी पक्सी वहाँ पे नल्सरोवर में आते हैं और वहां पे ज़्यादातर लोग को देखने भी जाते हैं, वो नर्सरोबर पक्षियों का अभ्यारणिया है, नर्सरोबर. तो ऐसे ही विदेश से पक्षियों अपने राजे में क्यों आते हैं, वो साल में एक बार भूतु परिवतन होने की कारण यहां पे आते हैं, यानि हम तो पनावा हो पानी के बीचों बीच एक उंचा उठकर गें और उसके चारों जहां पे पानी होटा है उसको हम क्या सकते हैं तो यह सुरुखा यह हां डॉलफीन ऐसे तो हम हंडे प्रदेस के पक्सी है फिर्वी जाडे में हम घुजरात में आते हैं कचका अबडासा अर्थात बड़ा सुर्खाब नगर इस बार गुजरात में घुमने का मन हुआ इसलिए प्रवास पर चल पड़ा डॉल्फिन मेरे साथ आईए और देखिये यहां प्रवाल चट्टान है स्टार फिस्ट यानि की तारा मचली जैली फिस्ट और मेरी तरद डॉल्फिन मचली तथा जल मुर्गी केकडा तथा अक्टोपस भी है पिरोटन टापूर के आसपास कौन-कौन से जीव देखने के लिए मिलते हैं तो है स्टार फिस्ट जैली फिस्ट फिर डॉल्फिन जल मुर्गी केकडा अक्टोपस इस सारे हमें समुद्र के अंदर देखने के लिए मिलते हैं और कच्च का अब्ला सा यानि की बड़ा सिर् फटे करें अखास के प्राणी यानि कि जब यह फटत वो हों यहां पर आते हैं सोचकर किये Méद्या देखने के लिए मिलेगा आपको देखने के लिए मिलेगे आपने दीखने के लिए मिलेगे बर्साद मिन दिखाई देने वाले प्राण तो आए से बरसाथ में आपको चाले तरह दिखाए देगा फिर केंकड़ा यह दो बरसाथ की माशब्समें हमें देखने के लिए रिए जल्षां ऐसे जो होते वह सिर्फ हमें बर्साथ की मासम नहीं देखने के लिए मिलते हैं बरसाथ की बाद मेडद कहां चले जाते मेडब आप Sharp की व्हास में प्रुषा मेठ देखने के लिए भाद में नहीं निखते हैं देखते भी है तो बहुत कम यह तालाव यह नदि जहां पर हूँ है वराने ऐसे नहीं तो मेड़ कहां चाले जाते हैं तो मेड़ जब बरसाती मासम चले जाते हैं तब तालाब में जमीन के नीचे सुस्क रूप में रहने के लिए वहां पे चले जाते हैं जब बरसात होती है तभी वह आते हैं वन्ना तभी तक कहां रहते हैं तालाब के नीचे जमीन तालाब वा कि प्रुट मात्रा में पानी मिल सब्सक्राइब अब करना देखना चाहिए ़ंड distribute उल्टी में भू compressed इसलिए हमें पूरा डखना चाहिए डॉल Rev analyse कि अहमारे देश का राष्ट्रिया देश का स्व्क्राणि प्राणि कौन अंसा है भाग फिर आश्ट्री अपक्सी तोके मोर लेकिन राश्ट्रे जलचर पानी क्यों रहते हैं सिर्खाप सेर को अब अभ्यारणिया सब्दा को भी मैं समझा देती हूं पहले यह देख लेजिए कि पूरे एसिया में सिर्फ गुजरात में आया हुआ गीर का जो अभ्यारणिया है यानि की गीर जंगा जो है वहीं सिर्फ सेरों के लिए एक अभ्यारणिया के रुप में जाइए वहां पे खुले रूप से रह सकते चला सुर्खाव ने नीचे पूझाई है कि किसे कहते आपके भी मन में सवाल हुआ ना अभ्यारणियों सब्दन नहीं आया है तो क्या है तो कि सीग बोलता है प्राणी पक्षी निर्बई होकर स्वतंत्र रूप से घूमफिर सके उनकी सुरक्षा और समधन हो सके इसके लिए आलक्षित शेत्र को अभ्यारणियों कहते हैं अभ्यारणियों यानि कि जहां पे कोई भी प्राणी जिसके भी लिए ये अभ्यारणियों बनाया गया हो वहाँ उस जगह पे उस प्राणी या पक्षी को कोई मान ना सके वो निर्बई होके खुले में गुमफिर सके पिन उनको उनकी रक्षा भी हो और फिर उनका सवर्दन बिखो ऐसे जगा को हजाता है अभियार है। जैसे प्राणियों के लिए हमारे गुजरात में बहुत सारी जग़ों पर अभियरान है कई पर हेल्गा हैं कोई भीयरान का है fragrance कलियार का और हमने डारे कविन से मैं का विए गुर्द सब्सक्राइब कcaust प्राणियां प्षिकानक है मैं बता सब्सक्राइब मेरे आपने किसी अव्यरण की मुलाकाद ली है अगर आगने नहीं है लेकिन फिर भी हम कहीं ना इक जाते हैं तो हम कभी किसी अव्यरण की मुलाकाद गेर का जो गिरना गिर का है जंगर उसका कभी आपको करेगा या फिर अमदावाद के पास जो नल सरूवर है वहां पर जाके उसका भी अजरन कीजेगा मुलाकात लेजेगा वहां पर आपको सभी प्रकार के ठंडी के मौसम में अगर जाओ जाओ तो आपको अलग-अलग प्रकार की पक्सियों को देखने के लिए मिलेगा क्योंकि आपके जिल्ले में कौन से विशेश प्राणी या पक्सि दिखाए देती हैं अगर हमारे जिल्ले में आप देखोंगे तो हम ऐसे तो हमें देखने के लिए नहीं मिलेंगे लेकिन आप प्राणी संद्रा लेज़े जो ऐसे चले जाओ तो वहां पर लग-लग प्रकार के प् पंच महाल में विंद्याचल परवत अब हमारे गुजरात राज्यक में आये हुए अलग-अलग परवत तो स्रूखलाओं के बारे में दिया गए हैं पंच महाल में विंद्याचल परवत की स्रूखला में पावगण, बनासकांठा और अर्वल्ले की परवस्त्रणी में गुज्रार में कौन-कौन से पर्वतमाला आए हुई है इसके बारे में दिया गए है पावागड साए में अर्वली सप्जै भावनगर लिखना है कि हमारे राजिये में आये हुए अलग एलग परवत का नांव जिल्ले का नांव जिल्ले में वह Winter कि अंसर आपो दिया हीगए है difaka na जैसे कि यहां पे आया हुआ है कौन-कौन सी परवत माला है तो पंच महाल में आया हुआ पावागड फिर अर्वली यानि सरी अर्वली में आरासुर वाला फिर सद्पोडा परवस्रणे में सापुतारा फिर भावनगर में सित्रोंजे ऐसे आपको दिये ही गए वहीं आपको यहां पे लिखना है तो वहीं आपको यहां पे लिखना है अब चली आगे जाते हैं पड़े गुजरात के लंबे समुद्री टट पर वेरावल में मत्स्यो उद्यो का बड़ा कैन रहें गुजरात का सबसे लंबा समुद्री टटट विरावल और वेरावल में सबसे जादा मत्स्यो उद्यो यानि की मचलियों का उद्यो वहां पे होता है फिर है बावनगर जिले में अलंग बंदरगा पर जहाज तोड़ने का बड़ा उद्यो है यह भी सबकुछ याद रखिएगा परिक्सा में पूछा जाए ऐसा सबकुछ है कि बावनगर जिले में आया हुआ कौन सा बंदरगा है जहां पे जहाज तोड़ने का सबसे बड़ी मात्रा में काम होता है तो वह है अलंग यानि कि यह अलंग जो बंदरगा है वहां पे सब सब्से बड़ी मात्रा में जहाज तोड़ने का काम होता है फिर यह समुद्री टट वेरावल में मत्से उद्योग मत्से उद्योग कहां पे होता है तो कि वेरावल में फिर डांग के जंगल में बास सादर हल्दरवा सिसम और टिमरू के व्रुक्स होते हैं यह सारे व्रुक प्रक्षाप को देखने के लिए मिलेंगे पूरे डांग जिले में का अधिकांश भाग जंगल शेत्र हैं ज्यादा तर ज्ला है उसमें ज्यादा तर जंगल शेत्र ही ज्यादा है फिर आगे हैं यहां पर वगई का सुन्दर बॉटनिकल गार्डन तता गिरा दोत यानि कि गिरा जल प्रपात भी है गिरा दोत यानि कि जहां पर दोत के रूम में पानी फिरता है प्रपात उसको कहते हैं यहां पर सबसे ज़्यादा सुन्दर वाटनिकल गार्डन कहां पर आगा है वगई और वह भी कहां पर आया डांग जिले में कुमने लायक यानि किली केंद उसको कहा जाता है गुजरात को अनेक नदियों का नदे से जैसे की नर्मदा मुसागर सबसे बड़ी नदि है गुजरात में साबर मती, तापी, मही सागर भी बड़ी नदिया है इसके अतिरिक्त बहुत सारी छोड़ी छोड़ी नदिया भी हमारे गुजरात में है नर्मा नदी पर सर्दा सरोवरबान आप सब जानते हो कि आप सर्दा सरोवर डेम को वहाँ पे नर्मदा नदी पर सर्दा सरुवर बांध है इस सिंचाई योजिना द्वारा गुज़ात के बहुत बड़े शेत्र में पानी की आपूर्ती की जाती है कच्च के अंथ तक नर्मदा का पानी जाता है इस बांध के कारण बिजली भी पैदा होती है पानी का रोकने के बाद इसमें से पानी निकलता है उसको अलग अलग जिल्ले तक पहुँचाए गया है वो होती सदा सरोवर डैम अमने देखा हो तो राज़किपला क्यास पर साया हुआ केवडिया के पास बना है लेकिन उसमें जो बांद बना है उसके कारण वो हमारे पूरे यानि कि नर्पैदा नदी का जूबी पानी है वो कच्छ के अंत तक गया हुआ है यानि कि इसको अलग जिल्लों में पानी की जो खपत होती थी यानि कि गर्मी के मासा में जो पानी कम हो जाता था या जो भी किसान थी उनको बीच बोने में उनको पानी नहीं मिनता था उनका बीच बोया हुआ वेस्ट जाता था तो सब को बचाया अब ज्यादा ओलो पानी से अपना नाज यान कराण। इसके करण विजली वी उतपन होती है यानि कि अधिक मात्रा में वहाँ पेढ़ गार जाती है। भांध और पूल दोनों नदी पर बांध जाते, इन दोनों का अंतर क्या भांध और पूल दोनों सब्दा नदी पर ही दीखोगी यहने कि अदिब बनाजाते हैं लेकिन दोनों में परिवर्व qualquer नद Circoyal तो नदी में चूго पानि रहता है ँसको संग्रह कंपाने के लिए बनाया है उसको साध यायनि पे बड़ा ना हम उसका उप tat हूं चैजा पानी को जानी को ज़से पानी की आना टनECT। इतना पानी आने पे इतने दर्वाजे खोले गए इतना खोला गया जिसे पानी आया तो क्या होता है कि उसको पानी को संग्रा करने के लिए एक बनाया जाता है जिसमें पानी उपर से जितना भी आता हो संग्रा होता है फिर अगर अधिक मात्रा में पानी आता है तो थोड़े तो होता है इस जगह से उस जगने नदी के लिए गणारे के जाने के लिए एक जोग बनाया है जोन के सकते वो सुरतने नदी शबी नदी जोटें है यə उनकी नाम है दो अगर हम सुरत में रहते थे तो मैं बोचिछती की तापी नदी यानि कि एक नदी हमें बता है कि जिल्ले में एक नदी है वह तापी फिर बहुत सारी अगर छोटी-छोटी नदिया है आपके जिल्ले में तो भी आप लेख सकते तीन नदियों के नाम लिखना है फिर आगे दुसरा सब जिल्ले की सबसे बड़ी नदी पूछा जाएग तिसरा है जिल्ले में आये हुए बन यानि कि हमारा जिल्ले में जो भी बांग बने हों उनके नाम लेखना है तो सुरत जिल्ले में आप देखोगे तो आपको काकरा पार काकरा पर डेम लेखने के लिए मिलेगा यानि यहाँ पर आप लेख सकतो काकरा पर नर्मदा नदी से सुर्खा बाई आनन की अमुल डेरी महिसागर का कंडाना डेम देखकर उड़ते उड़ते गुजरात की राज़तानी ग्याती नगर पहुंचे नर्मदा नदी से वो सुर्खा बाई गये है आनन, आनन की अमुल डेरी हमारे जिसकी सबसे पहले नमर की डेरी है जहां पर दूद का अधिक माकरा में पदन होता है तो अमुल डेरी फिर उसके बाद हो गये कंडाना डेम और फिर राज़तानी हमारे गुजरात की राज़तानी कौन सी है खांदी नगर गुजरात का सबसे अधिक रुक्षो वाला नगर है खांदी नगर में सबसे ज़्यादा रुक्ष है यानि कि सबी नगरों में देखने जाओगे तो गुजरात गांदी नगर में सबसे अधिक रुक्ष है सुर्काब भाई इंदोरा पार्क तथा महत्मा मांदीर भी गया वहां से साबरमती नदी के किनार स्थीत अहम्दाबाद भी गया यहां गांदी आश्रम है गांदी बाबो की जय हो अरे वहां काकरिया ताला भी बहुत ही सुन्दर है अहम्दाबाद में दो चीजे पहले तो गांदी आश्रम जो साबरमती नदी के किनारे गांदी बापुर्पा जो भी वहां पे बनाया गया है तो वहें गांदी आश्रम और दूसरा है काकरिया तलाब, सबसे बड़ा यानि कि अमदाबाद में आया हुआ काकरिया तलाब है, वहाँ पे काकरिया का नेचर परक भी है, जैसे हमारे यहाँ पे नेचर सुरत में नेचर पाखे रसे, वहाँ पे भी नेचर परक है, वहाँ पे अलग-लग प्राणियों क को रखा गया है आप बोलते ना जू नाय संहरा लई वहीं तो वह भी है और काकर या तालाब भी है तो भी उन्होंने देखा नल सरोवर अमदाबाद और सुरेंद्रन नगर जिल्ले की बीच आया हुआ पक्षियों का अप्याराणी है नल सरोवर चुमेन आपको पहले से बता कि में भी हैं मुझे गुजरत में मज़़ा आया बहुत मज़ा आया आया लविज़रा इसके बाद सुरफा आपको लिखना नीचे क्रिया कलम में सुर्हा द्वारा देखे गए जिल्लों पर पीला रंग भरे यहाँ पर कौनगों से जगह पे गए है वो जिल्ले पे आपको पीला रंग बना है इसी के साथ हमारा साथवा चप्टर यहां पे समाप्त होता है ठैंक यू